नमस्कार, वीकेबी स्पेशल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। नागपुर पुलिस का फिर एक अपने कर्तव्य को निभाते हुए जाबाज चेहरा सामने आया है। नागपुर में मां की मृत्यु से दुखी छात्र को पुलिस ने अंबाझरी तालाब में डूबने से बचा लिया। अंबाझरी पुलिस एक अन्य आत्महत्या के मामले में शव निकालने तालाब परिसर पहुंची थी, तब अचानक एक युवक की तालाब में कूदने की आवाज आई, जिसके बाद उसे तत्काल प्रभाव से बचा लिया गया। यह घटना रविवार सुबह करीब 9 बजे की बताई जा रही है। बताया जा रहा है कि अंबाझरी तालाब में शव दिखाई देने का पता चलने पर पुलिस मौके पर पहुंची थी। पुलिस ने गोताखोर की मदद से शव को बाहर निकाला। वहां उसकी पार की गई बाइक से शव राजेश कृष्णराव काले से कामगार कॉलोनी का पता चला। ड्राइवर का काम करने वाले काले को तैराकी का शौक था। उनके तैरने के दौरान डूब जाने का कयास लगाकर पुलिस घटना की जांच करने लगी। पुलिस एक और इस मामले की जांच कर ही रही थी, उसी दौरान पंप हाउस के पास से एक 20 साल के छात्र ने अंबाझरी तालाब में छलांग लगा दी। घटनास्थल के करीब ही मौजूद पुलिस अधिकारी व दलबल तत्काल हरकत में आ गया। उसने चंद्रमणि नगर के तैराक देवीदास जाम्बुलकर की मदद से युवक को डूबने से पहले ही तालाब से बाहर निकाल लिया। पुलिस और लोगों को देखकर छात्र रोने लगा। इससे पुलिस को उसके तनाव अथवा अवसाद में होने का पता चल गया। इस पूरे मामले पर हमारी संवाददाता जोया खान ने पुलिस निरीक्षक अशोक बागुल से बातचीत की।
नमस्कार, मैं हूं जोया खान और आप इस वक्त मुझे देख रहे हैं वीकेबी विशेष में। आज एक घटना घटी है। इसके पहले भी ये मामला हो चुका है, लेकिन आज फिर ये मामला हुआ है जहां पुलिस विभाग द्वारा किसी युवक की जान बचाई गई है। तो आखिर ये मामला क्या है, आखिर ये घटना क्यों घटित हुई है, इसी विषय में हम चर्चा करने के लिए पहुंचे हैं नागपुर के अंबाझरी पुलिस थाने में। और इस वक्त हमारे साथ है अंबाझरी पुलिस थाने के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक मिस्टर अशोक बागुल। तो हम उन्हीं से जानते हैं कि ये मामला क्या था।
जी।
आ, सर, मेरा ये सवाल है कि देखिए, पुलिस विभाग की तो प्रशंसा हर जगह पे हो रही है, पुलिस विभाग की जाबाजी की प्रशंसा हर जगह हो रही है, क्योंकि ये मामला कहीं ना कहीं इसके पहले हुआ है और इसके पहले भी किसी युवक की जान पुलिस विभाग द्वारा बचाई गई है। तो आखिर आज भी ये घटना घटित हुई है, इसके पीछे क्या वजह है, क्या जानकारी है, विस्तार से बताइए।
जी मैम, आपने सही कहा। पुलिस का काम होता है सदरक्षणाय खल निग्रहणाय, जो हमारा मोटो है। तो जैसे कि हम सब जानते हैं कि अच्छे लोगों का रक्षण करना चाहिए और गुंडों का निर्दालन करना चाहिए, तो ये हमारा मैटर ऑफ ड्यूटी है। इससे पहले भी एक बच्चे ने जब पॉइजन ले लिया था, उसने फेसबुक पे पोस्ट डाला था कि mummy daddy tata bye bye, मुझे माफ़ कीजिए वगैरह वगैरह। And immediately someone called me and that boy has वो दिया था फुटाला के आसपास मैं कुछ करूँगा, तो immediately we reach the spot और उसने हमारे जाने से पहले बाजू में पॉइजन कंज्यूम कर लिया था। फॉर्चुनेटली मेरे कुछ दोस्त थे जीएमसी में, उनको मैंने इमीडिएटली फ़ोन किया और because of the urgent emergent action by police we were able to save, क्योंकि वहाँ पे हमने आईसीयू बेड और जो इंटॉक्सिकेशन के लिए जो भी ज़रूरत होता है वो सब रेडी रखा था, उसकी जान बच गई थी। अ, उसने काफ़ी पुलिस को thank you बोला था, क्योंकि वो बच्चा भी सोशल फील्ड में अच्छा एक्टिव था। अभी कल ऐसा हुआ कि unfortunately we got information that a dead body is floating in water, you know, in Ambazari lake. तो जैसे हम हमारी टीम वहाँ पे पहुँची तो उस डेड बॉडी का आइडेंटिफिकेशन कर रहे थे हम एस्टेब्लिश, क्योंकि वो अनआइडेंटिफाइड डेड बॉडी थी। तो वो गड़बड़ में हम थे, तभी वहाँ पे एक धड़ाम करके पानी में किसी के कूदने की आवाज़ आई। तो लोगों ने देखा कि एक जवान लड़का कूदा और वो छटपटा रहा था, probably he was not able to swim. <clears throat> तो इमीडिएटली चूँकि हम वहाँ पे थे, हमारी पुलिस टीम एपीआई कपूर और प्रशांत वहाँ पे थे, और वहाँ पे चूँकि मेरे यहाँ पे अंबाझरी पुलिस लेक और फुटाला लेक आता है, जहाँ पे कि कभी-कभी अनफॉर्चुनेटली ऐसे इंसिडेंट्स होते हैं। So we have made all the बंदोबस्त arrangement, we have kept patrolling fix points, you know, बाकी वहाँ पे जो एक्सपर्ट स्विमर्स है उनको भी हमने डिप्लॉय करके रखा है। और आपको बताते हुए मुझे बड़ी खुशी होती कि इससे पहले भी हमने एक्सपर्ट स्विमर की मदद से बहुत सारे लोगों की जान बचाई है। हर बार कभी-कभी मीडिया में नहीं आता है या हम भी कभी-कभी, क्योंकि हम उसको हमारा ड्यूटी समझते हैं। इस बार हुआ ये कि वहाँ पे काफ़ी भीड़ थी, वो भीड़ में से लोग चिल्लाने लगे और एक जवान बच्चा जब कूद के छटपटा रहा था तो हमारे लोगों ने भी फिर अपनी जान की परवाह ना करते हुए, स्पेशल ऑन the background कि हमारे कुछ लोगों को स्विमिंग भी नहीं आता था। तो आप सोचिए कि अगर मुझे ही स्विमिंग नहीं आ रहा तो मैं किसी को क्या बचाऊँ। ये फैक्ट होने के बावजूद ओनली दिल में चाह थी, ललक थी, जलन थी, पैशन था, ऑब्सेशन था हमारे लोगों के दिल में उनको बचाने का। तो उन्होंने यूनिफॉर्म के साथ पानी में जंप किया। वहाँ पे जो एक्सपर्ट स्विमर थे उनको भी हमने रिक्वेस्ट किया। तो fortunately all the three police officers and man we were able to drag him out of the water. तो उसके मुँह में, नाक में तब तक पानी काफ़ी मात्रा में जा चुका था, बच्चा गास्पिंग में चला गया था, उसके मुँह से झाग भी आ रहा था। तो हमने इमीडिएटली उसको उल्टा करके जो फर्स्ट एड देना होता है, जो हम देखते हैं, वो दिया। उसके मुँह में से, नाक में से पानी बाहर आया, फिर उसको सीधा किया तो थोड़ा सा साँसें उसकी चलने लगी, थोड़ा सेटल होने लगा, दो चार मिनट में सेटल हो गया। इमीडिएटली हमने उसको काउंसिल किया, उससे नंबर लिया पापा का, पापा को फ़ोन करके बुलाया। They were also searching him because the boy boy was mentally retarded और उससे पहले भी उसके अंदर सुसाइडल टेंडेंसीज थी, तो दो तीन बार वो अटेम्प्ट कर चुका था। तो मम डैडी वगैरह और दोस्त लोग उधर ढूंढ रहे थे, उनको हमने इमीडिएटली बुलाया। तब तक बच्चा काफ़ी हद तक होश में आ गया, काफ़ी रो रहा था।
उसको हमने, मैंने खुद उससे बात किया, उसको हमने पूछा बेटा क्यों ऐसा कर रहे हो। उसने जो बात बताई वो ठीक ढंग से बात भी नहीं कर पा रहा था, he was under shock you know. वो काफ़ी पसीज, दिल को पसीज देने वाली बात थी। तो वो ये बात थी कि एक तो बच्चा अपनी मम्मी को बहुत प्यार करता था, जैसे कि आम बच्चे अपने मम्मी डैडी से करते हैं और पेरेंट्स भी अपने बच्चों को करते हैं, क्योंकि बच्चे तो हमारे जिगर का टुकड़ा होता है, दिल का टुकड़ा होते हैं। तो अपनी माँ को बहुत चाहता था और 4 नवंबर यानी दिवाली के ही दिन, जबकि दिवाली इतना शुभ अवसर है हमारे लिए, हमारा सबसे बड़ा फेस्टिवल है, हमारी बहुत भावनाएँ उसके साथ जुड़ी हुई है, हम बड़े you know उत्साह से दिवाली मनाते हैं। वो हमारे आनंद का एक बहुत बढ़िया क्षण होता है कि हम दिवाली मना रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली दिवाली के ही दिन उसकी मम्मी का एक बहुत बुरी तरीके से फ्रीक एक्सीडेंट हुआ और उसकी आंखों के सामने वो मम्मी को किसी व्हीकल ने पूरा क्रश कर दिया। So that you know that particular incident was उसके दिमाग में, जैसे हम कभी-कभी मूवीज़ में देखते हैं, वो फ्लैशबैक जैसा उसके दिमाग में आता रहा, आता रहा। बच्चा बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला गया। पहले से ही थोड़ा वो साइकिक टाइप बच्चा था, उसका ट्रीटमेंट भी चल रहा था और उसको ऐसा लगा कि मेरी माँ चली गई तो मुझे भी प्यार करने वाला कोई नहीं रहा। पापा ड्राइवर थे, पापा हमेशा घर के बाहर रहते थे, लेकिन जब पापा से हमने बात किया तो उनकी बातें सुन के भी हमको रोना आ गया। पापा ने बताया कि सर ये मेरा बेटा बहुत हैंडसम 6 फीट का बच्चा है, बहुत अच्छा है, एकदम मासूम बच्चा है, उसकी उम्र 20 साल के करीब है, बट जिस ढंग से बात करता है ना, हमारी आंखों में से आंसू आए बगैर रहते नहीं है। वो बोलते पापा कि जब मैं ड्राइवर हूँ, मैं बाहर जाता हूँ सर, तो रोते रोते बता रहे थे कि मैं श्योर नहीं होता हूँ कि जब मैं घर पे आऊँगा तो मेरा बच्चा मुझे ज़िंदा मिलेगा या नहीं मिलेगा। I mean this can be the you know worst kind of threat और doubt in the mind of a parent that whether whenever he is returning वो उसके बच्चे को ज़िंदा पाएगा या नहीं पाएगा। ऐसे भी लोग दुनिया में रहते हैं। वो सब बातें सुन के बहुत बुरा लगा, दर्द हुआ, दुख हुआ। फिर हमने उस बच्चे को काउंसिल किया। वहाँ पे एक अननोन कपल था, उन्होंने भी काउंसिल किया। That lady and that man talk to the talk to that boy. उनको हमने एक ही सवाल पूछा कि बेटा अपनी मम्मी से बहुत प्यार करते हो ना, तो हाँ बोलते बोलते और ज़ोर से रोने लग गया। तो बेटा आप बोला मम्मी किधर है, तो बोलता आका आसमान की तरफ देख के बोला उधर है। तो मैंने उसको बोला कि बेटा तुम्हारी मम्मी तुमको देख रही है और तुमको दुखी देखा, तुमको दर्द हुआ, तुमको पेन्स हुई, तो मम्मी को खुशी होंगी या दुख होगा? फिर से वो बच्चा रोने लग गया, वो बोलता कि दुख होगा। फिर हमने उसको बोल-, बोला कि बेटा अब मम्मी तो गई है भगवान के पास, वहाँ से तुमको देख रही है, तुम अब मम्मी को और दुख क्यों देना चाहते हो? तो उसने बोला कि हाँ हाँ मेरी गलती हो गई। मैंने बोला कि तुम अपनी मम्मी को प्रॉमिस करो कि इसके आगे ऐसा कभी नहीं करोगे। उसने बोला, वो रोते रोते बोला हाँ, बोले mummy. That was very, it sounds very filmy but it's a fact. I mean in, in my 32 years of, uh, service as a police officer, I have never came across such an incident where we are conducting inquest panchanama on the dead body and simultaneously we are witnessing a young boy dying, probably dying, and we might have to do the same inquest panchanama on his body. तो ये इंसिडेंट बड़ा दिल को पसीजने वाला था। तो उस बच्चे ने हमको प्रॉमिस किया कि अंकल अभी मैं कभी नहीं करूँगा। मैंने उसको ये समझाया कि तुम्हारी मम्मी तुमको खुश देखना चाहती है, सक्सेसफुल देखना चाहती है। तो वो उसने माना और फॉर्चुनेटली वो शांत हो गया, नॉर्मल हो गया। फिर आसपास के लोगों ने भी उसको समझाया, उसने पुलिस को thank you बोला, उसके पापा ने ऑफ कोर्स उनकी आंखों में आंसू थे। तो ये ऐसा वाक़या था मैडम, क्योंकि मैंने उस बच्चे में मेरा खुद का बेटा देखा, तो एक जवान बेटा जब इस ढंग से मेंटली रिटार्डेड होके उस आदमी के दिल पे क्या गुजरती, उसकी बीवी भी चली गई, उसका बेटा भी इस ढंग से सुसाइड अटेम्प्ट कर रहा है, तो वो मतलब वी कैन अंडरस्टैंड कि किस ढंग के विचारों में से वो फैमिली पूरी जा रही होंगी। हमने ये सोचा, हमने उनको काउंसलिंग किया, हमने उनकी जान बचाई और हमने पुलिसिंग भी किया। इसमें यही है कि हमारे आदरणीय पुलिस आयुक्त श्री अमितेश कुमार सर, हमारे north region mister Reddy sir, हमारे DCP Shrimati Vinita Sahu ma'am, all the senior officers and men are highly competent, they are equally sensitive about the needs of police, uh, public as well. तो वो हमको हमेशा ये बोलते रहते कि आप रिएक्टिव पुलिसिंग करना, यानी कोई घटना होने के बाद रिएक्ट करना, ये तो पुलिस का आम काम होता है। Why can't we be proactive, why can't we play our role in order to avoid, prevent and control crime, how can we protect the lives of the people. तो ये बात हमारे स्टाफ के हमारे दिल में हमेशा होती है। फॉर्चुनेटली उस दिन जो वाक़या हुआ, एक डेड बॉडी पे पंचनामा करते करते एक जवान बच्चे की फिर से डेड बॉडी पे पंचनामा करने का समय पुलिस पे ऊपर आ सकता था। फॉर्चुनेटली हमने, हमारे जो स्टाफ था एपीआई कपूर, प्रशांत और वो जो, अ, महानुभाव थे एक्सपर्ट स्विमर, उनकी मदद से हम उसकी जान बचा पाए और भगवान की दया से बच्चा अभी सुखरूप है। मैं उससे बात भी कर रहा हूँ, उसको मैंने बोला है कि बेटा तू बीच बीच में आके मुझे मिलते जा, because counselling is such a process which has to be, you know, it can not be one time process. One time process उनके लिए जिनके लिए उतना ही ज़रूरी है, बट वो बच्चे को थोड़ा मुझे लगता है तो I am like his father और you know फ्रेंड और फिलोसोफर और गाइड और बड़ा भाई, तो मुझे भी बड़ी खुशी हुई। बच्चा अभी नॉर्मल है और भगवान की दया से सब कुछ ठीक है।
तो सर आखिर, अ, यही प्रतीत होता है कि अकेलापन, कहीं ना कहीं वो बच्चा ऑब्वियसली इतना बड़ा उसके साथ, अ, हुआ है कि उसके आंखों के सामने एक माँ किसी भी बच्चे के लिए बहुत बड़ी बात होती है, तो कहीं ना कहीं ये अकेलेपन से जुड़ा हुआ एक मामला है, हम कह सकते हैं।
जी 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 बिल्कुल सही है।
तो, अ, सर वाकई में जो अकेलापन होता है, देखिए जिसका अकेलापन होता है वो भली भांति जानता है कि अकेलापन किसे कहते हैं। तो वाकई में अकेलापन जो इत-, है इतना भयंकर हो सकता है कि जान देने की नौबत तक आजकल के युवा पीढ़ी को आ जाती है।
जी बिल्कुल सही है मैडम, आप हम समझ सकते हैं कि टीनेज या एडोलेसेंस में बच्चे जिस ढंग से जिस हालातों से गुजरते, the kind of physical, physiological, mental, emotional, spiritual, you know, hormonal and other kind of changes that are happening in the body and mind of a boy और girl whenever they are passing through this very very tender and sensitive age, you know, all the boys and girls are not able to handle these, uh, changes positively और इजीली। तो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं ना कि जो ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं, जो थोड़े से ज़्यादा वीक होते हैं psychologically, you know, physiologically otherwise, ऐसे बच्चों को समाज ने नर्चर करना ज़रूरी है। पेरेंट्स, टीचर्स, दोस्त, relatives, you know, media, police, सभी सभी लोगों ने हमको इनकी तरफ थोड़ा सा अलग सिंपैथी से, अलग एंगल से देखना ज़रूरी है, जो कि हम देखते हैं और काउंसलिंग भी हम करते हैं। तो फॉर्चुनेटली, और आजकल जो सोशल मीडिया का ज़माना है मैडम, बच्चों की दुनिया इंटरनेट, उनके दोस्त और उनका फ्रेंड सर्कल बहुत बड़े पैमाने में बन चुका है। ऑलमोस्ट हर घर में यही हालत होते हैं। कुछ कुछ फैमिलीज जो कि जॉइंट फैमिलीज है या जहाँ पे कम्युनिकेशन गैप नहीं होता है, मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं होती है, बहुत क्लोजली बॉन्डेड फैमिलीज कुछ होती है, ऐसी फैमिलीज जो कि बहुत ही कम होंगी, उनको छोड़ के बाकी ज़्यादातर फैमिलीज़ में ये प्रॉब्लम काफ़ी रैम्पेंट हो चुका है। Because I was in charge of cyber police station and I realise कि साइबर क्राइम में भी बच्चों का अकेलापन, बच्चे सोशल मीडिया पे या इंटरनेट पे जो चीज़ें करते हैं जो करना नहीं चाहिए, इसके बारे में बच्चों को सही ढंग से गाइडेंस नहीं होता है। मैंने खुद इसमें डेढ़ सौ वेबिनार्स लिए, जिसमें कि कुछ पैन इंडिया और कुछ पैन वर्ल्ड भी हुए हैं। तो काफ़ी लोगों को हमने इसके बारे में अवेयर करने की कोशिश की है। और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि जो एल्डर्स और यंगर्स के बीच में जो जनरेशन गैप होता है वो जितना कम हो, कम्युनिकेशन गैप जितना कम हो, मिसअंडरस्टैंडिंग जितना कम हो, वो बच्चों के लिए, पेरेंट्स के लिए और सब समाज के लिए ज़रूरी है। और इसमें मीडिया का बहुत बड़ा रोल है। I am thankful to you all people कि अगर ये हमारे जो आज का न्यूज़ है वो देख के अगर कुछ मम्मी डैडीज़ को, टीचर्स को, रिलेटिव्स को, फ्रेंड्स को या बच्चों को अगर ऐसा लगता है कि yes these are the things which can be very serious for all of us, तो I think the purpose of your news coverage is served, properly served, ऐसा मुझे लगता है। तो इसके लिए मैं मीडिया को भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। Social media, print media, electronic media, आपका बहुत बड़ा रोल है। Journalism otherwise also it's a fourth pillar of democracy. So the more free and fair you people are, better it is for the overall development of a nation. So kudos and respect.
अ, जी बिल्कुल सर, बहुत बड़ा शुक्रिया आपको कि आपने हमारे बारे में अ, दो अल्फाज कहे। लेकिन सर मेरा अ, ये है कि हमारे माध्यम से आप ऐसे युवक युवा जो पीढ़ी है जिनको आत्महत्या करना बहुत आसान हो गया है, जनरेशन गैप जिसकी आपने बात कही है, कहीं ना कहीं आजकल की युवा पीढ़ी जो है कोई भी बात हो जाती है, चाहे वो बात छोटी हो, एक ही रास्ता अपनाने के लिए उनका दिल कहता है कि आत्महत्या, बस आत्महत्या करने से सब कुछ सॉल्व हो जाता है। ऐसे काफ़ी युवा हमारे साथ मौजूद हैं हमारे इस वक्त इस वक्त मतलब ऐसे काफ़ी लोगों की मेंटेलिटी हो चुकी है कि आत्महत्या ही एक आखिरी रास्ता है। तो आप ऐसे लोगों को, ऐसे युवा पीढ़ी को क्या मैसेज देना चाहोगे?
जी, मैसेज देने की भी ज़रूरत नहीं। It's a common sense which normal is not so common we think कि आत्महत्या ये किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन कैसे हो सकता है। आपको भगवान ने, आपके मम्मी डैडी ने, नेचर ने इस दुनिया में लाया है तो किसी न किसी पर्पज़ से लाया है। अगर आपको कोई mental, physical, physiological, emotional, you know, hormonal कोई भी प्रॉब्लम है, उसके ऊपर सॉल्यूशंस है, उसके ऊपर ट्रीटमेंट है। Please don't ever think that nobody loves you.
Parents, friends, teachers, you know, friend, relatives, elders, media, police, society, everybody is there to take care of you. We love you all. तो जो बच्चों को ऐसा लगता है ना कि मेरी दुनिया में अभी कुछ नहीं रहा, मेरे बॉयफ्रेंड ने मुझे डिच किया, गर्लफ्रेंड ने डिच किया, मेरी मम्मी के साथ ऐसा हुआ, पापा के साथ ऐसा हुआ, मेरे साथ ऐसा हुआ, मैं समझता हूँ। बट अगर आप मेंटली, फिजिकली, इमोशनली, स्पिरिचुअली आप टफ अपने आप को नहीं बनाते हो तो how can you survive the ups and downs of life. क्योंकि ये ज़िंदगी जो है हमारी, ये अप्स एंड डाउन्स, सुख दुख इसमें होते ही है। तो हमको बच्चों को इस ढंग से वातावरण निर्मित हमने करनी चाहिए कि जिसमें बच्चों को ऐसा लगे कि अगर मेरे से कोई गलती हो भी गई तो मेरे mummy daddy, teachers, friends, relative मुझे माफ़ करेंगे, मुझे प्यार करेंगे, मुझे संभाल लेंगे। क्योंकि प्यार जो होता है ना वो अनकंडीशनल होता है। When you love someone, you do not love someone on some conditions. Mummy daddy बच्चों को कंडीशन पे प्यार नहीं करते, बच्चे भी मम्मी डैडी के साथ या जो भी प्यार में होते वो कंडीशंस पे प्यार नहीं करते। तो आप ये समझिए कि भगवान ना करे कोई भी कंडीशन में आप हो तो आपको प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस मिलेंगे, ज़रूर मिलेंगे। आप प्लीज़ ऐसा कतई मत सोचिए कि this is the end of it and suicide is the only you know solution. Please don't suicide is killing yourself, that is not a good thing. तो मेरा आपको रिक्वेस्ट है, आपको कभी भी कुछ भी प्रॉब्लम, पुलिस तो वैसे लोग समझते कि बहुत लोग दूर रहते हैं, अच्छे लोग दूर रहना चाहते हैं, I don't know why. आप पुलिस के ऊपर एक बार ट्रस्ट करके देखिए ना, आप अपने प्रॉब्लम्स उनके साथ शेयर करके देखिए ना, हो सकता है आपको जिस ढंग से चाहिए वैसे रिजल्ट्स ना मिले, but police will try for sure. We are committed to protect your life and property, provided you also trust police. So we are there to help and serve people.
Thank you sir. तो ये हमारे साथ थे वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक जिनका नाम है मिस्टर अशोक बागुल जी। तो जैसे कि इन्होंने कहा कि आत्महत्या करना एक आखिरी रास्ता नहीं होता है, तो हम भी आपसे यही अपील करते हैं कि ज़िंदगी एक बार मिलती है, उसे जीना सीखिए, हर मुसीबतों का सामना करना सीखिए, डट के सामना कीजिए, हिम्मत रखिए, हिम्मत लाओगे तो हिम्मत ज़रूर आएगी। आत्महत्या करना ये कोई आखिरी रास्ता नहीं होता है। आत्महत्या करने के बाद ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है, ना ही कोई नाम रहता है, ना ही कोई याद करता है। इससे अच्छा ज़िंदगी जी जीना सीखिए, हिम्मत नहीं हारिए, जो भी प्रॉब्लम्स है, सॉल्यूशंस है, हमारे साथ पुलिस विभाग जो है चौबीसों घंटे हमारे साथ होता है। कहीं ना कहीं हम महफूज फील करते हैं अपने आप को, क्योंकि हम ऐसी जगह पे हैं जहां हम हमारे साथ इतने जाबाज पुलिस अधिकारी, पुलिस वरिष्ठ जो भी है, पुलिस वाले जो हमारे साथ अवेलेबल होते हैं, कहीं ना कहीं हमसे जुड़े होते हैं। तो बस हमारा यही कहना है कि आत्महत्या जो जो एक रास्ता है जो आजकल युवा पीढ़ी काफ़ी अपनाने लग गई है, उसे ना ही अपनाएं। आत्महत्या कोई एक सॉल्यूशन नहीं होता है। आप जीना सीखिए, हिम्मत से लड़िए और सबसे पहली बात अपनी गलतियां एक्सेप्ट कीजिए। गलती होने पर आत्महत्या करना ये कोई रास्ता नहीं होता है। तो बस वीकेबी विशेष में आज इतना ही। कैमरा पर्सन राजेश के साथ जोया खान, नागपुर।
बताया जा रहा है कि पांच माह पहले युवक की मां की मृत्यु हुई थी। छात्र माता-पिता का इकलौता बेटा था। मां की मृत्यु के बाद से उसे जीवन एकांकी लग रहा था। उसे रह रहकर मां की याद सताती थी। उसका अध्ययन में भी मन नहीं लगता था। वह अवसाद में चला गया था। रविवार तड़के अंबाझरी में खुदकुशी करने के इरादे से पांच पावली स्थित वो घर से रवाना हुआ। पीआई अशोक बागुल, हरिदास मडावी, एपीआई अचल कपूर, सिपाही प्रशांत गायधनी ने छात्रों को किसी तरह से शांत करवाया। पूछताछ करने पर उसने मां की मृत्यु के दुख में खुदकुशी का कदम उठाने का बताया। पुलिस ने युवक के परिजनों को इसकी सूचना दी। इससे पहले भी एक सोशल मीडिया के माध्यम से एक युवक ने फुटाला तालाब में खुदकुशी करने की कोशिश की थी, जिसको भी पुलिस ने अपने सूझबूझ से बचाया था। जबकि इस घटना में पुलिस ने तत्परता से सूझबूझ दिखाते हुए एक युवक की जान बचाई। शहर पुलिस पर हमेशा काफी तनाव होता है, जबकि पुलिस पर कई सवाल भी उठाए जाते रहे हैं। लेकिन हाल ही में फिलहाल ऐसी दो घटनाएं हुई जिसके कारण दो युवकों की जान बचाई गई। ऐसे में नागपुर पुलिस के जज्बे को सही में सलाम करना चाहिए, जो सदैव नागरिकों की सुरक्षा के लिए तत्पर रही है। वीकेबी स्पेशल में बस आज इतना ही, फिर मिलेंगे, तब तक लिए देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।